ठीक है।
नेक्स्ट जो राजीव भैया का प्रश्न है कि इकाई आपस में जुड़ता भी इसलिए है कि बीच में सत्ता है, कृपया इस लाइन को स्पष्ट कीजिए।
तो भैया दो इकाइयों की परस्परता में जो व्यापक वस्तु है, है ना, वही संबंध का आधार है, है ना, इस बात को इधर बोला गया है, है ना।
जी।
तो जो जुड़ने की बात जो है वो संबंध बनने की बात है, है ना। तो संबंध बनने के लिए जैसे एक इकाई अपनी सीमा में सीमित रहती है, है ना, दूसरी इकाई अपनी सीमा में सीमित रहती है, है ना। धरती अपनी सीमा में सीमित है, सूर्य अपनी सीमा में सीमित है, चंद्रमा अपनी सीमा में सीमित है, है ना। ये सीमित होना ही इकाईत्व है, ठीक है। उसके बाद भी चंद्रमा धरती के साथ बना हुआ है, धरती चंद्रमा सूर्य के साथ बने हुए हैं, है ना। बने हुए का मतलब क्या है कि सूर्य जो आकाश गंगा में कोई गति कर रहा है, उस गति को करते हुए धरती भी उसके साथ है, और धरती जो गति कर रही है चंद्रमा उसके साथ है, है ना। तो ये क्योंकि आकाश में कोई भी इकाई एक किसी स्थान पे टिकी नहीं हुई है, वो हमेशा ही गति कर रही है। तो सूर्य भी गति कर रहा है, सूर्य गति करने का मतलब पूरा सौर मंडल जो है वो चल रहा है, है ना, और सारे ग्रह सौर मंडल के आसपास घूमते हुए सूर्य के साथ चल रहे हैं, है ना। तो इसको देख के ये समझ में आता है कि ये सबकी जो गतिशीलता होते हुए भी इनमें संबंध का निर्वाह हो रहा है, साथ में बने हुए हैं। किस रूप में? साथ में बने होने के। तो जो प्रत्येक इकाई जो स्वयं में सीमित होते हुए भी अपनी सीमा से अधिक में संबंध को पहचान कैसे रही है, ये अपने में प्रश्न बनता है कि धरती अपनी सीमा में सीमित है, सूर्य अपनी सीमा में सीमित है, तो फिर ये संबंध क्या है इनका आपस में, इनका जुड़ाव क्या है आपस में, है ना। तो ये समझ में आता है कि इसके बीच में जो वस्तु है, व्यापक वस्तु, यही इस जुड़ाव का आधार है, इसी संबंध का। और ये भी एक निश्चित अच्छी दूरी के अर्थ में है ना। इसका अर्थ ये है कि कुछ अच्छी दूरी से कम होगा तो भी ये जुड़ाव बना नहीं रहेगा, और उस निश्चित अच्छी दूरी से ज्यादा पास आएंगे तो भी ये जुड़ाव बना नहीं रहेगा, है ना। तो एक निश्चित अच्छी दूरी पे बना रहना ही इस जुड़ाव का बात है, है ना। तो ये इसलिए व्यापक सत्ता ही जो परस्परता में संबंध का आधार है, इसकी बात है। ये सबसे तात्विक मुद्दा है, है ना, क्योंकि ये घिरे होने के संदर्भ में बात है, है ना। हर इकाई जो है व्यापक में घिरे हुई है, इसलिए परस्परता में संबंध बने हुए हैं। यही पहचानने निर्वाह करने के अर्थ में हमारे को देखने को मिलता है, समझ में आता है, है ना। तो ये सबसे तात्विक मुद्दा है, इसलिए यहाँ पे मैं ज्यादा नहीं रखूंगा, इसके विस्तार में नहीं जाऊंगा।
ठीक है बेटा।
पर यही किसी शिविर में गहरे से कभी चर्चा करें, आमने सामने बैठ के समझने वाली बात है ये, है ना।